वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। नमस्कार, सलाम भाइयों, आप सब कैसे हैं? वाहेगुरु से अरदास करता हूँ, परवरदिगार से दुआ करता हूँ, उस परमेश्वर से विनती करता हूँ कि आप सब स्वस्थ रहें और ये जो महामारी फैली हुई है उससे बच के रहें। दोस्तों, हर कोई अपने अपने लेवल के ऊपर आज मदद कर रहा है लोगों की, एनजीओज़ और जो भी सोशल ग्रुप्स हैं, जो भी आ, जो संस्थाएं हैं बड़ी बड़ी या छोटी मोटी जैसी भी संस्थाएं हैं, वो अपने अपने लेवल पर आज कोशिश कर रही है कि जो बेचारे गरीब है, जो डेली वेजेस पे काम करते हैं, जो लोग दिहाड़ी पे काम करते हैं, उनकी मदद वो कर रहे हैं। पर आज मैं आपसे बात करूंगा एक ऐसे परिवार के बारे में, एक ऐसी फैमिली के बारे में जिनको मैं खुद करीब पंद्रह से अट्ठारह साल से जानता हूँ। पहले वो हमारे नेबर थे, अब उन्होंने अपना थोड़ी दूरी पे घर नया बनाया कुछ साल पहले। और बचपन से ही मैं उनको देखता आया, उनके अंदर सेवा भाव, और हमेशा से ही जब भी कुछ हो, और ये नहीं सिर्फ गुरुद्वारों के अंदर, पर जहाँ भी गरीब की मदद करनी हो वहाँ पर वो परिवार हमेशा सबसे पहले आगे खड़ा हुआ। दोस्तों, आ, मैं स्पेशली इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि ये कुछ डिफरेंट ही कर रहे हैं इस बार। और मैंने आपको बताया कि कई ग्रुप्स काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग आ, सोशल जो वर्कर्स हैं वो आ, पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, डोनेशन वगैरह से काम कर रहे हैं। पर ये जो परिवार है ये अनोखा ही काम कर रहा है। ये लोग क्या कर रहे हैं कि जब से लॉकडाउन हुआ है तब से ये परिवार, ये सब परिवार के लोग मिलके खुद लंगर बनाते हैं और वहाँ पर लंगर पहुँचाते हैं जहाँ पर सरकार की पहुँच नहीं है, जहाँ तक बिजली नहीं पहुँच पाती सरकार की, जहाँ पर बिजली की तारें नहीं हैं, जहाँ पर फ़ोन की तारें नहीं पहुँच पाई। और ये जो आ, लोग हैं, ये परिवार के सदस्य हैं जो, वो लोग वहाँ पर लंगर की सेवा कर रहे हैं। वहाँ पर उन डेली वेजेस लोगों को, जो दिहाड़ी के मजदूर हैं, उनको लंगर पहुँचा रहे हैं, और जहाँ पर कोई बंदा नहीं पहुँचता। और सबसे इसमें बड़ी बात ये है, जिसके लिए मैं स्पेशली वीडियो बना रहा हूँ, कि ये अपने लेवल के ऊपर ये सारा काम कर रहे हैं। इन्होंने किसी से डोनेशन नहीं ली ये आ, जब मेरी बात हुई फ़ोन पे, हमारे अंकल जी हैं बलजीत सिंह जी, आ, उनसे मेरी बात नहीं हो पाई। उनके जो बेटा है मनजिंदर सिंह, आप देख सकते हैं साइड में फ़ोटो, इनसे मेरी बात हुई तो आ, मैंने बहुत थैंकफुल हुआ क्योंकि अप्रिशिएट करना बनता है जब कोई ऐसा काम कर रहा हो समाज के लिए बिना किसी भेदभाव के और बिना किसी, क्योंकि काफ़ी सारी फ़ोटो आ रही हैं कि को, कोई गरीब को रोटी दे रहा है और पचास बंदे खड़े हुए हैं और आगे फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। तो ये जो परिवार है, ये परिवार के सदस्य, मैं आपको वीडियो भी दिखाऊंगा आगे, और ये लोग परिवार के जो सदस्य हैं, ये लोग खुद ही मिलके ये सारा इन्होंने लंगर तैयार कर रहे हैं, डेली रोज़ लंगर तैयार कर रहे हैं। और डेली के करीब इन्होंने शुरू किया था करीब डेढ़ दो सौ परिवार से, और आज के दिन पे ये करीब सात सौ लोगों का लंगर अपने लेवल पे बिना किसी डोनेशंस के अपनी परिवार के अंदर जो जो भी इनकी जॉइंट फैमिली में रहते हैं वो सब लोग मिलके लंगर तैयार करते हैं। और लंगर तैयार करने के बाद उन भीड़ों में लंगर ले लेके जाया जाते हैं, जहाँ पर मैंने आपको बताया कि टेलीफोन की तार भी नहीं पहुँच रही, जहाँ पर सरकार की बिजली की व्यवस्था भी नहीं है। तो मैं आपको आ, अंकल जी से बहुत रिक्वेस्ट करने के बाद उनसे मैंने एक वीडियो शेयर करने के लिए बोला। मैंने उनसे ये भी पूछा कि आप आ, कितना एस्टीमेट बैठता है, तो उन्होंने, उनके बेटे ने मुझे कहा कि अंकल जी से तो मेरी इस बारे में ज़्यादा बात नहीं हो पाई, पर मनजिंदर सिंह जो आप साथ में फ़ोटो देख सकते हैं, उस भाई ने बताया कि आ, ये गुरु का लंगर है, अब चाहे हज़ार रुपये लगते हैं कि दस हज़ार रुपये लगते हैं, तो गुरु के लंगर की कोई कीमत नहीं होती। तो मेरे लिए एक एज अ सिख होने के नाते ही प्राउड करने की बात है। और मैंने आपको पहले भी बताया कि सिर्फ सिख परिवारों के लिए नहीं, जब भी किसी गरीब को मदद की ज़रूरत होती है, ये परिवार हमेशा सबसे पहले आता है। और मैंने वीडियो वगैरह देखी थी facebook पे, तो मुझे लगा कि इस बारे में बात करनी चाहिए कि अपने लेवल के ऊपर बिना किसी डोनेशन के, बिना किसी की सहायता के, मतलब कि बिना किसी आर्थिक सहायता के ये परिवार डेली जो डेढ़ सौ लोगों का लंगर तैयार कर रहे थे, अब सात सौ लोगों का लंगर तैयार कर रहे हैं ये। और आपने साइड में वीडियो भी देखी होंगी चलती हुई। तो मेरे लिए इस बात की बहुत खुशी है कि इस परिवार से मेरा नाता पिछले अठारह सालों से है। मैं अठारह सालों से इस परिवार को जानता हूँ। और बचपन में जब पंद्रह अठारह साल पहले हमारे नेबर थे, हम इनके घर जाया करते थे, तब भी इन्होंने हमेशा अपने बच्चों के जैसे जो भी आता था घर में उनको ट्रीट करते थे। तो अभी मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा जो बलजीत सिंह जी हैं, अंकल हैं हमारे, उनका क्या मैसेज है समाज के लिए, उसके बारे में फिर आपसे थोड़ी और बात करेंगे।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜੋ ਇਸ ਸਮੇਂ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦਾ ਸੰਸਾਰ ਉੱਤੇ ਦੁੱਖ ਪਿਆ, ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਕਾਰਨ, ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਕਾਰਨ 30 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਵਾ ਸੌ ਬੰਦੇ ਦਾ ਲੰਗਰ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦਾਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ। ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਵੱਧਦੀ ਹੋਈ ਡਿਮਾਂਡ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ 300 ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਪਰ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸੰਗਤ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ, ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਵਧਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ 700 ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੰਦੇ ਦਾ ਲੰਗਰ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦਾਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ। ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ, ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜੋ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਆ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੰਗਰ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਆਸੇ-ਪਾਸੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਭੁੱਖਾ ਨਾ ਸੌਵੇ ਇਸ ਔਖੀ ਘੜੀ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਜੀ, ਦਾਣਾ ਪਾਣੀ ਗੁਰੂ ਕਾ, ਟਹਿਲ ਪਾਣੀ ਤੇਰੇ ਸਿੱਖਾਂ ਸੇਵਕਾਂ ਦੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੱਥੀਂ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਲੰਗਰ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਤੇ ਗਰੀਬ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦਾਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
भाइयों, आपने मैसेज देखा अंकल जी का, बलजीत सिंह अंकल जी का, वो सबसे विनती कर रहे हैं कि अपने अपने लेवल पे जो भी कुछ कुछ कर सकता है, क्योंकि भाइयों मेरे जैसे लोग हैं, हम लोग तीन तीन महीने का राशन इकट्ठा करके बैठे हुए हैं घर में, और जो मिडिल क्लास फैमिली हैं वो दो महीने का इकट्ठा करके बैठे हुए हैं कि हमको तकलीफ़ ना हो, मेरे परिवार को, मेरी फैमिली को, बीवी को या मेरे बच्चे को, मेरी मदर को। और जो गरीब है बेचारे दिहाड़ी पे काम करते हैं, उनका तो रोज़ कुआँ खोद के रोज़ पानी पीने वाली हालत होती है, आप जानते ही हैं। तो भाइयों, मेरे से जो बन पड़ सकता है हम भी कर रहे हैं समाज के लिए, और आपसे भी मेरी हाथ जोड़ के विनती है कि आप भी अपने लेवल पे जो बन पड़ सकता है, एटलीस्ट कम से कम एक बंदे की जिम्मेदारी आप ज़रूर उठाएं कि उसको सुबह शाम की रोटी पहुंचाएं, क्योंकि इस टाइम पे लोगों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत खाने की है और प्यार की है। तो मेरे भाइयों, सबसे अपील है कि हमको सबको इस परिवार से सीख लेनी चाहिए कि अगर हम आ, लंगर तैयार करें या खाना तैयार करें, जहाँ पे हम परिवार के छः लोग हैं वहाँ पे हम सात लोगों का खाना तैयार करें और एक बंदे को हम सुबह शाम की रोटी ज़रूर खिलाएं। क्योंकि मैंने आपको पहले भी बहुत बार कह चुका हूँ कि दुआ और बददुआ में सिर्फ इतना सा फ़र्क होता है कि जब दुआ लगती है तो इंसान की ज़िंदगी बदल जाती है, इंसान के घर में बरकत पड़ जाती है, इंसान खुशहाली में आ जाता है, और जब बददुआ लगती है तो उसका बेड़ा गर्क हो जाता है। तो मेरे सभी भाइयों से अपील है और कि इस परिवार से हमको सीख लेनी चाहिए कि बिना किसी डोनेशन के, बिना किसी की आर्थिक मदद लेते हुए और अपने परिवार के साथ में मिलके बैठ के ये गुरबाणी कीर्तन सुनते हैं और लंगर बनाते हैं, और जैसे जैसे मौका मिलता है लंगर तैयार होता है, और उन भीड़ों में जाके, उन गली कूचों में जाकर ये लंगर की सेवा कर रहे हैं जहाँ पर सरकार भी नहीं पहुँच पा रही, जहाँ पर सरकार की मदद नहीं पहुँच पा रही प्रॉपर तरीके से। तो मेरे सभी भाइयों से अपील है कि भाइयों इस परिवार से सीख लें और सभी मेरे भाइयों से विनती ये भी है कि लॉकडाउन का पूरा पालन करें। सत श्री अकाल, नमस्कार, खुदा हाफिज़।